एंड welcome. देखिए, India और USA का two plus two dialogue 2020 जो है वो कंक्लूड हो चुका है कल, और इसमें जो है India और USA ने एक इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट BECA जो है वो साइन किया है। BECA क्या है और इससे पहले जो एग्रीमेंट साइन हुए हैं India और USA के बीच में इस तरह के, वो कौन से हैं, वो क्या है, उनकी हमें कैसे हेल्प मिली थी जब जून में India और चाइना के बीच क्लैश चल रहा था LAC line of actual control के ऊपर। तो ये सब हमको जानने को मिलेगा इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं। और ये टॉपिक जो है geopolitics international relation के अंदर आता है, UPSC के लिए GS paper-2 के अंदर आता है। देखिए, lemoa और COMCASA जिस एग्रीमेंट की हम बात कर रहे थे कि पीछे पहले जो साइन हुए वो ये थे, lemoa और COMCASA के बाद India और USA ने अब BECA को जो है वो साइन कर लिया है। और अगर आप देखेंगे तो ये अक्टूबर 27 कल ही जो है एग्रीमेंट ये साइन किया गया है 2+2 dialogue के विजिट पर। ये तीसरा 2+2 dialogue था India और USA के बीच में। अब BECA क्या है, Basic Exchange and Cooperation Agreement. LEMOA क्या है, Logistic Exchange Memorandum of Agreement. COMCASA क्या है, Communication Compatibility and Security Agreement. तो एक एक करके इनके बारे में जान लेते हैं। BECA देखते हैं हम सबसे पहले। BECA जो है देखिए वो हेल्प करेगा India को आ, कि वो एक्सेस, हम लोग एक्सेस कर सकते हैं अमेरिका की जियो स्पेटियल इंटेलिजेंस को। ऐसा करने से हमारा जो हमारे इक्विपमेंट है, ऑटोमेटेड सिस्टम है, वेपन्स हैं, जैसे कि मिसाइल हुआ, आर्म ड्रोन्स हुए, रडार हुआ, वो उसकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी, क्योंकि जो एक्सेस हमारे पास होगा जियो स्पेटियल से इंटेलिजेंस की, जैसे कि लोकेशन है या किसी टारगेट की या कुछ, तो वो तो हेल्पफुल है ही है। प्लस जो नहीं होगा वो हम अमेरिका से ले सकते हैं, USA से ले सकते हैं। इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो मैप्स हम शेयर कर सकते हैं, उनके, उनके मैप्स को हम एक्सेस कर सकते हैं, उनकी सैटेलाइट इमेजेस को हम लोग एक्सेस कर सकते हैं, और ट्रोपोलॉजिकल और एरोनॉटिकल डाटा जो है उनका वो हम एक्सेस कर सकते हैं। प्लस इसके अलावा जो नेविगेशन और टारगेटिंग की लोकेशन हमें चाहिए होगी और जो हमारे पास नहीं होगी हम वो भी एक्सेस कर सकते हैं उनकी। ये जो है इसका कोर माना जा रहा है कि ये एक air force to air force cooperation होगा India और यूएस के बीच में। मतलब है तो हर सभी चीज़ों का, लेकिन फिर भी हर फील्ड में, लेकिन मेनली माना जा रहा है air force to air force होगा। और BECA जो है वो प्रोवाइड करेगा इंडियन मिलिट्री सिस्टम को एक हाई क्वालिटी का जीपीएस, जो कि नेविगेट कर पाएंगे मिसाइल और रियल टाइम बेसिस पर एक्यूरेसी बढ़ा करके। और प्लस इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो जैसे कि हमारे पास कोई लोकेशन हमें चाहिए हो, जैसे कि एलएसी में या कल को हमें एयर स्ट्राइक करना हो क-, किसी टेररिस्ट कैंप के ऊपर, या फिर हमारी टेरिटरी में जैसे चाइना एंटर करने की कोशिश कर रहा था तो हमने उनको पीछे खदेड़ा, तो अगर हमें वहाँ पे उनका कोई मैप चाहिए हो या कुछ चाहिए हो तो हम वो भी ले सकते हैं। प्लस कोई शिप कहाँ सेल कर रही है, कोई एयरक्राफ्ट कहाँ पर फ्लाई कर रहा है, वॉर जोन कहाँ पर है और हमें वहाँ का कोई मैप चाहिए, वहाँ का लोकेशन चाहिए टारगेट की, तो ये सब जो है हम उनसे ले सकते हैं। प्लस नेचुरल डिज़ास्टर की डिटेल और डाटा भी हम उनसे ले सकते हैं। अब आते हैं LEMOA पर। जैसा कि मैंने बैक BECA बता दिया, वो हो गया जियो स्पाटियल इंटेलिजेंस के ऊपर। ये जो LEMOA का और है, ये सबसे पहले साइन किया गया था इन इन तीनों एग्रीमेंट की सीरीज़ में जो मैंने बताया, COMCASA, LEMOA और BECA. LEMOA सबसे पहले साइन किया गया था अगस्त 2016 में। LEMOA अलाउ करता है मिलिट्री को यूएस और India की कि वो आप एक दूसरे की मिलिट्री बेसिस को एक्सेस कर सकते हैं, सप्लाई को ले सकते हैं, जैसे कि पेट्रोल हुआ या फिर कोई इक्विपमेंट हुआ, आर्टिलरी हुई। प्लस एक दूसरे की लैंड फैसिलिटी को, एयर बेसिस को, नेवी पोर्ट्स को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और LEMOA जो है वो मेनली कामगर हुआ यूएस इंडियन यूएस नेवी के बीच में, नेवी टू नेवी कॉरपोरेशन में, जैसे कि BECA air force to air force cooperation हो रहा है। देखिए, India ने पहले भी यूएस को लॉजिस्टिक सपोर्ट प्रोवाइड किया है, हेल्प प्रोवाइड किया है। 1991 में जब पहला गल्फ वॉर चल रहा था तो अमेरिकन एयरक्राफ्ट की रीफ्यूलिंग की गई थी बॉम्बे में। जी हाँ, उनको यूएस से पास जब वो गल्फ वॉर में थे तो यूएस से पास यहाँ पर पड़ा तो वो यहाँ पर आए। प्लस जो नाइन इलेवन अटैक के बाद उन्होंने एक एंड टेररिज्म के ख़िलाफ़ वॉर छेड़ा था USA ने, तो उनकी वॉरशिप रिसर्च पर था, सर्च पर रहता था, तो वो यूएस वॉरशिप जो थे हमने विजिट उन्होंने विज़िट किया था India के पोर्ट्स को। ये भी जो है India की हेल्प के वजह से ही हो पाया था। और इसमें अगर आप देखें तो अब ये सब और इजी हो गया है क्योंकि LEMOA साइन हो गया है 2016 में। अब COMCASA के ऊपर आते हैं। देखिए, वो हो गया जियोस्पाटियल इंटेलिजेंस, वो हो गया मिलिट्री बेस और सर्विसेज को यूज़ करने के लिए। अब आते हैं COMCASA. ये साइन हुआ था India और यूएस के पहले टू प्लस टू डायलॉग में 2018 में, जब हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर सुषमा स्वराज और डिफेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी की मीटिंग हुई थी। ये यूएस के state secretary of state Michael R Pompeo और secretary of defence N Mattis से, तब ये साइन हुआ था। इसमें क्या है, देखिए, जैसे कि कोई भी इंटेलिजेंस यूनिट है, जैसे India है सपोज़, वो डिपार्टमेंट में बात करता है एनक्रिप्टेड मैसेज से। ऑब्वियसली उनके सिक्योर मैसेज होते हैं जो हर कोई ना समझ पाए, तो एनक्रिप्टेड मैसेज से बात होती है एक डिपार्टमेंट के अंदर। तो अब इन्होंने ये COMCASA से ऐसे हुआ कि एक डिपार्टमेंट ही नहीं, इवन हम यूएस से भी इस तरह बात कर सकते हैं और यूएस हमसे इस तरह बात कर सकता है। तो यूएस प्रोवाइड करेगा COMCASA में India को एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन इक्विपमेंट और सिस्टम, जिससे कि दोनों कंट्रीज़ के मिलिट्री कमांडर या फिर कोई एयरक्राफ्ट एयरक्राफ्ट वारशिप भी कम्युनिकेट कर सकते हैं किसी वॉर के टाइम पर अगर कभी होता है, या फिर टेंस सिचुएशन होती है, या फिर किसी एरिया में पीस इस्टेब्लिश करना हो तो।
देखिए, हमने ये देख लिया कि चलिए ठीक है, एग्रीमेंट साइन हो गया, न्यूज़ में आ गया, current affairs बन गया, तो नहीं। देखिए, इसका India की इंटीग्रिटी को लेके बहुत ही बड़ा रोल है, क्योंकि देखिए दोनों मिलिट्रीज़ जो हैं India की और यूएस की, दोनों की स्ट्रेटजी जो है वो India इंडो पैसिफिक रीजन को पीसफुली रखने की है। और ख़ास करके जब चाइना का नेचर नेचर बहुत एग्रेसिव हो चुका है और वो थ्रेटन कर रहा है बहुत सारी कंट्रीज़ को उसके नेबरहुड में और नेबरहुड के बाहर भी, और दोनों ही कंट्री India और USA चाइना के खिलाफ स्टैंड लिए हुए हैं। और इसमें अगर आप देखें तो अब ये इस वीडियो का काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। देखिए, जो पॉम्पियो हैं, जून में जब India और चाइना के बीच में क्लैश चल रहा था, फ्रिक्शन हुआ था, वो एग्रेशन दिखा रहे थे, तो हमने भी उनको जवाब दिया था एग्रेशन से। तो तब जो है, जो है जून के थर्ड वीक में जो उनके सेक्रेटरी आए हुए हैं, state secretary of state Pompeo ने हमारे external minister affairs minister Jaishankar से बात की थी थर्ड वीक ऑफ जून में। हमारे एनएसए जी डोवाल ने बात की थी, वो टच में थे USA के एनएसए रॉबर्ट सी ओ ब्रायन से, और उनके chairman of US joint chief of staff Gen Mark A Milley touch में थे हमारे CDF chief of defence staff general Bipin Rawat से। उनके US secretary of defence Mark T Esper ने हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह से बात की थी सेकेंड वीक ऑफ जुलाई में। तो देखिए, हम कह रहे थे रशिया हमारा दोस्त है वगैरह वगैरह, रशिया ने तो वेपन्स बेचे India को भी चाइना को भी, और आगे कुछ कहा ही नहीं। यहाँ पे तो क्लियरली जो है USA और India का लगातार कनेक्शन हो रहा था क्लैश के बीच में। तो देखिए अमेरिका किसकी साइड है तो साफ दिख ही रहा है। प्लस इसके अलावा अगर आप देखें तो अगर एक राज्यसभा से एमपी हैं, अगर उनकी बात माने तो उन्होंने कहा था कि रशिया ने हमें बताया ही नहीं, जब वो आए थे गलवान की तरफ बढ़ रहे थे पीएलए के सोल्जर, चाइनीज़ सोल्जर, तो रशिया ने कहा कि आप इनको सीरियसली मत लीजिए, चाइनीज़ सोल्जर को ये तो ड्रिल कर रहे हैं और कोई ख़ास बात नहीं है, आपको इन पे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। रशिया की तो ये स्टेटमेंट थी, ये राज्यसभा के एक एमपी ने कहा था, वो कितना सही था, उनकी बात कितनी नहीं, ये तो नहीं जान सकते। लेकिन अगर इस तरह देखा जाए तो रशिया तो सिर्फ वेपन बेचता है, उसने India को भी बेच दिया, सबने बड़े बड़े यूट्यूबर ने बताया भी और कि India को बेच दिया। अरे तो India को हेल्प कर रहा है तो क्या अब चाइना को भी तो बेचा उसने, उसको तो काम ही ये था, दो कंट्रीज़ के बीच में टेंशन हुआ, उसने अपने वेपन्स बेच दिए, उसका तो इकोनॉमी में ली इन्हीं चीज़ों पर चलता है, डिफेंस पर। देखिए इस प्लस जो ये अभी मैंने बताया कि इन सभी ये सभी लोग टच में थे, इसमें अगर आप देखें तो इस कन्वर्सेशन के अंदर जो है इंफॉर्मेशन शेयर हुई थी सिक्योरिटी की, मिलिट्री की, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की दोनों कंट्रीज़ के बीच में, जिसके अंदर की हाई एंड सैटेलाइट इमेज थी, टेलीफोन की इंटरसेप्ट थी, प्लस चाइनीज़ ट्रूप के ऊपर डाटा जो था, प्लस उनके जो चाइनीज़ ट्रूप के वेपन डिप्लॉयमेंट थे एलएसी पर, ये भी USA ने हमें बताया था। तो देखिए USA तो हेल्प कर ही रहा था। तो अब लेकिन बेका साइन हो गया है, तो अब वो बेका के लिए और इजी हो जाएगा और हम बात कर सकते हैं इसमें। प्लस बात हम कैसे कर पाए, क्योंकि 2018 में COMCASA साइन हुआ था, तो हम एक एनक्रिप्टेड मेथड से उनसे बात कर रहे थे जो चाइना या कोई और ट्रैक ना कर पाए। प्लस ये सब जो डिटेल्स उन्होंने शेयर की, अब वो ऑफिशियली कर सकते हैं क्योंकि अब बेका साइन हो गया है हमारे बीच में। अब अगर आप देखें ये सारे पिछले एग्रीमेंट हो गए और बेका हो गया। इसके अलावा इस 2020 के 2+2 dialogue में और जो स्टेप्स लिए गए हैं वो बताते हैं। एक एमओयू साइन हुआ है टेक्निकल कॉरपोरेशन के लिए अर्थ ऑब्जर्वेशन और अर्थ साइंसेज के बीच। एग्रीमेंट हुआ है एक जो कि पिछले एमओयू की ड्यूरेशन बढ़ाने के लिए हुआ है, वो हुआ है global centre for nuclear energy partnership के ऊपर। एक एग्रीमेंट हुआ है जिसके अंदर की इलेक्ट्रॉनिक एक्सचेंज होगा कस्टम डाटा का। एक उन्होंने लेटर ऑफ इंटेंट शेयर किया है regarding cooperation of in traditional Indian medicine यानी कि आयुर्वेदा में। प्लस डिस्कशन हुआ है स्टेटस ऑफ अफगानिस्तान और कि हम कैसे सपोर्ट करेंगे वहाँ पर पीस लाने में। देखिए USA क्या चाहता है, USA चाहता है अफ़गानिस्तान से अपने सोल्जर वापस ले जाना और पीस इस्टेब्लिश करना अफ़गानिस्तान में। तो अफगानिस्तान India का एलाय है, ठीक है, India अफ़गानिस्तान की हेल्प भी करता है। India तो USA चाहता है India हेल्प करे USA की और अफ़गानिस्तान की कि वहाँ पे जो है पीस इस्टेब्लिश हो, प्लस USA जो है अपने सोल्जर वहाँ से वापस ले जाए। तो ये इस वजह से ये जो है इस पॉइंट पर बात हुई है। तो ये है इस वीडियो का। I hope आपको कुछ जानने को मिला होगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। और डे, डेली current affairs के लिए हमारी वेबसाइट www.planetgk.in को विजिट कर सकते हैं।